Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैंने बनाए हैं बहुत ही डिफरेंट स्टाइल के पकौड़े। चलिए मैंने यहाँ पे कट करके भी दिखा दिया है, शायद आप लोगों को समझ में आ गया हो, ना आया हो तो चलिए बने रहिए वीडियो में। टमाटर के पकौड़े हम बनाने वाले हैं यहाँ पे। तो टमाटर आप ले लीजिएगा, जिस भी साइज़ के आप चाहें उस साइज़ के ले सकते हैं, पर छोटे होंगे तो ज़्यादा अच्छे होंगे। और उसके बाद में यहाँ पे आपको दो टुकड़ों में कट कर लेना है, इस तरीके से आप देख सकते हो। टमाटर को पहले अच्छे से धो लीजिएगा, उसके बाद में इसे दो टुकड़ों में कट कर लीजिएगा। टमाटर आपके लाल होने चाहिए पर पिलपिले नहीं होने चाहिए, मतलब कई बार वैसे होते हैं ना कि थोड़े से ढीले टाइप के होते हैं, तो वैसे नहीं होने चाहिए, हार्ड होने चाहिए। तो उस तरीके के टमाटर का चुनाव कीजिएगा इस पकौड़े के लिए। और इसके अंदर का जो पल्प है वो हम निकाल देंगे, पूरी तरह से खाली कर देना है, क्योंकि हम इसको स्टफ़ करेंगे पहले, उसके बाद में हम पकौड़े बनाएँगे। तो जितना भी इसमें पल्प है इस तरीके से आप निकाल लीजिए, जिस भी तरह से आपको मतलब सहूलियत हो उस हिसाब से आप निकाल लीजिए। जार में डाल रही हूँ मैं, आप समझ गए होंगे कि जार में डाल के हमें इसका प्यूरी बनाना है। इसका पल्प को हमें वेस्ट नहीं करना है, थ्रो नहीं करना है, यूज़ कर लेना है। तो बस इस तरीके से फटाफट से हम सारे ही पल्प को निकाल लेंगे और उसके बाद में बाकी की तैयारी हम करेंगे। यहाँ पे मैंने सारे टमाटर को खाली कर लिया है और जो टमाटर के बीज हमने जार में डाले हैं उसमें डालेंगे कुछ मसाले, जिसमें मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे लहसुन, मिर्ची, धनिया जीरा पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। थोड़ा सा हम यहाँ पर डालेंगे काली मिर्च के दाने, चार पाँच काली मिर्च के दाने आप डाल दीजिएगा। उसके बाद में डालेंगे थोड़ा सा जीरा। सबका हम पेस्ट बना लेंगे, पानी डाले बिना आपको पेस्ट बनाना है, पानी नहीं डालना है। और उसके बाद में इसी पेस्ट से हम बेसन घोल लेंगे। तो बेसन में आपको बाकी कुछ भी ऐड नहीं करना है। और उसके बाद में थोड़ा सा जार में पानी आप डाल लीजिएगा और गाढ़ा सा एक आपको घोल तैयार करना है बेसन का। तो इस तरीके से पहले लम्स फ्री कर लीजिए, थोड़ा सा पानी डाल के गुठलियाँ इसकी ख़त्म कर लीजिए और उसके बाद में स्मूथ सा एक घोल तैयार कर लीजिए। और उसके बाद में इसमें हम नमक ऐड कर देंगे, दस मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे ताकि ये बेसन जो है अच्छे से मतलब फूल जाए और उसके बाद में हमारे पकौड़े बहुत ही अच्छी बनेंगी। अगर आपको एक्स्ट्रा क्रिस्पी बनाना है तो आप यहाँ पे चावल का आटा ऐड कर सकते हो एक दो चम्मच, या फिर कॉर्नफ्लोर ऐड कर सकते हो। यहाँ पे मैंने डाल दिया है नमक और हींग। हींग से डाइजेशन सही रहेगा और टेस्ट भी अच्छा आता है। कढ़ाई में मैंने एक छोटा चम्मच तेल ऐड कर दिया था। गर्म होने के बाद में मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ बारीक कटा हुआ प्याज और मिर्ची। दोनों को थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे। और आलू को मैंने पहले ही उबाल लिया था, छील के रख लिया हुआ है। अगर आलू आपके पास पहले से उबले हुए हैं ना तो फिर ये आप जल्दी से बना पाओगे, मतलब बहुत जल्दी बन जाएँगे। सूखे मसाले मैंने यहाँ पे ऐड कर दिए हैं जो हमारे मसालदानी में होते हैं, बेसिक के मसाले, बस वही ऐड किए हैं मैंने। और उसके बाद में इसे थोड़ी देर के लिए हम भून लेंगे और जो आलू है उसे डाल के हम मैश कर लेंगे। और उसके बाद में इसमें हम कुछ चीज़ें और भी ऐड करेंगे, जैसे नमक है, चाट मसाला है। जैसे भी चटपटा आपको बनाना हो स्टफिंग को उस तरह से आप चटपटा बना सकते हो, जिस भी तरह से आपको टेस्ट पसंद हो टेस्ट आप इसमें ऐड कर सकते हो।
अब यहाँ पे मैंने मैशर की हेल्प से इसे अच्छे से मैश कर लिया है, आप देख सकते हो। और गैस की फ्लेम यहाँ पे मैंने अभी चालू ही रखा है ताकि भून भी जाए थोड़ा सा। तो यहाँ पे हमारा स्टफिंग बनके तैयार हो चुका है। मैंने नमक अभी तक ऐड नहीं किया है तो अब मैं यहाँ पे नमक ऐड करूँगी। गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर रखा है यहाँ पे और उसके बाद में इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक डालने के बाद में मिक्स करने के बाद में इसे ठंडा होने के लिए हम रख देंगे थोड़ी देर के लिए ताकि ये ठंडा हो जाए और उसके बाद में हम स्टफ़ करेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे धनिया पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं ऐड किया है। और निकाल लेंगे प्लेट में ताकि जल्दी से ठंडा हो जाए, कढ़ाई में रहेगा तो जल्दी से ठंडा नहीं होगा। और उसके बाद में हम स्टफिंग करना शुरू करेंगे। आप गरम गरम भी इसे स्टफ़ कर सकते हो, लेकिन हाथों को चिपकेगा, मतलब थोड़ा सा गरम रहता है तो मॉइस्चर रहता है ना इसमें, तो हाथों को चिपकेगा, तो थोड़ा ठंडा कर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, हाथों को नहीं चिपकेगा और फिर स्टफिंग करने में भी आसानी रहेगी। तो देखिए इस तरीके से आपको बहुत अच्छे से स्टफ़ करना है, टमाटर को बिल्कुल अच्छे से भर लेना है पूरी तरह से आप देख सकते हो। बहुत ही अच्छा टेस्टी ये पकौड़े लगते हैं। आप मसाले के ऊपर है कि कितना ज़्यादा चटपटा आप मसाला बनाते हो, जैसे भी आपको टेस्ट पसंद हो, जितना भी तीखा पसंद हो, तो आप वो सारी चीज़ें इसमें ऐड कर सकते हो मसाले में जो हमने स्टफिंग तैयार करी है। तो चलिए यहाँ पे फटाफट से हम स्टफ़ कर लेते हैं, उसके बाद में फिर हम इसे फ्राई करेंगे। कढ़ाई में मैंने तेल रखा हुआ है गर्म होने के लिए, तो तेल भी आप रख दें गर्म होने के लिए जब तक कि आप स्टफ़ कर रहे हों। जब तक कि हमने बेसन को रेस्ट पे छोड़ा था, हमने मसाले भी तैयार कर लिए और इस तरीके से हमने टमाटर को स्टफ़ भी कर लिए। तो चलिए इसे फ्राई करते हैं। यहाँ पे हम बेसन का घोल देख लेते हैं। तो बेसन का घोल यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है, तो पानी डाल के इसकी कंसिस्टेंसी को हम एडजस्ट कर लेंगे। और उसके बाद में हम एक एक पकौड़े उठाएँगे और घोल में लपेटते जाएँगे और फिर कढ़ाई में डालते जाएँगे। गाढ़ा सा ही घोल होना चाहिए, बहुत पतला मत रखिएगा, नहीं तो फिर ये पकौड़ों में अच्छे से कोट नहीं होंगे, तो इसलिए गाढ़ा ही घोल आपको रखना है। और तेल का टेम्परेचर आपको मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा हाई नहीं करना है, नहीं तो फिर पकौड़े डालने के साथ में ही काले हो जाएँगे, मतलब जल जाएँगे। तो तेल का टेम्परेचर नॉर्मल ही रखिएगा और इस तरीके से एक एक पकौड़े उठाइएगा, घोल में लपेटते जाइए और कढ़ाई में डालते जाइए। कढ़ाई में पकौड़ों को डालते वक्त आप इस बात का ध्यान रखें कि जो स्टफ़ किया हुआ साइड है, मतलब जो हमने मसाले भरे हैं ना, वो साइड आपको पहले डालना है, नीचे की तरफ होना चाहिए, आ, नहीं तो फिर आपके मसाले बिखर जाएंगे और मतलब वो अच्छे से पकौड़े नहीं बनेंगे। तो इस बात का आप ज़रूर ध्यान रखें कि जो मसाला वाला साइड है ना, उसको आपको कढ़ाई में नीचे की तरफ डालना है। और उसके बाद में डालने के बाद में थोड़ी देर के लिए आप छोड़ दीजिए ताकि पकौड़े सेट हो जाएं। गैस की फ्लेम आपको लो रखना है, लो टू मीडियम रखना है, हाई नहीं करना है। और उसके बाद में चम्मच की हेल्प से एक एक करके ही आप पलटें, नहीं तो फिर ये टूट जाएंगे अगर किसी बड़े बर्तन से आप इसको पलटोगे तो। तो चम्मच की हेल्प से एक एक करके पलटें और गैस की फ्लेम लो टू मीडियम रखें, आप अपने हिसाब से एडजस्ट करते रहें। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमने एक एक करके इसे पलट लिया है और सारे ही पकौड़ों को थोड़ा सा कलर आ जाए जब तक हमें फ्राई कर लेना है। और थोड़ा सा टमाटर को भी हमें पका लेना है और इसीलिए गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम रखनी है। तो यहाँ पे देखिए कि सारे ही पकौड़े लगभग हमारे बन के यहाँ पे तैयार हो चुके हैं। तो चलिए इसे हम निकाल लेते हैं। इस पकौड़ों को आप तीखी चटनी के साथ में सर्व करें, तीखी चटनी के साथ में इंजॉय करें। आ, किसी भी तरह की तीखी चटनी हो तो उसके साथ में आप अगर इसे इंजॉय करोगे ना तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा, क्योंकि जो टमाटर का खट्टापन है और जो मसाले हमने इसमें स्टफ़ किए हैं इतना ज़्यादा चटपटा और तीखा नहीं है। तो कोई भी चटनी हो सकती है पर तीखी होनी चाहिए, चटपटी होनी चाहिए, तो उसके साथ में आप इंजॉय करें। बहुत ही अल्टीमेट कॉम्बिनेशन रहता है, बहुत ही अल्टीमेट लगता है। आप बना के देखिएगा, आप फ़ैन हो जाओगे ये पकौड़ों का। चलिए उम्मीद करूँगी रेसिपी आप सबको पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। पहली बार मेरे चैनल पे होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।